Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, जनजातीय आंदोलन में आज हमारा टॉपिक है भगत या संप आंदोलन। ठीक है, भगत आंदोलन को ही संप आंदोलन के नाम से जाना जाता है और उसके बाद हम एकी आंदोलन और मीणा आंदोलन भी पढ़ेंगे, फिर ये टॉपिक जो है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो भगत या संप आंदोलन जिसके प्रणेता गोविंद गिरी कहे जाते हैं। तो क्या होता है कि जो मेवाड़ की भील समस्या होती है वह तो समाप्त हो जाती है, लेकिन यहाँ डूंगरपुर और बांसवाड़ा में जो भील थे इन पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता। तो यहाँ के थे गोविंद गिरी। गोविंद गिरी जिनका जन्म अठारह सौ अट्ठावन में हुआ था डूंगरपुर में, ये बासिया गाँव में एक बंजारे के यहाँ पर इनका जन्म होता है और ये खुद भी क्या थे, एक छोटे से किसान थे, यानी ये बहुत ज्यादा गरीब थे। इतने ज्यादा गरीब थे कि इनकी जो आर्थिक दशा थी इसी वजह से इनके बेटे और इनकी जो पत्नी थी उनकी मृत्यु हो गई थी और उसके बाद ये अध्यात्म की ओर जो है वो प्रेरित हो जाते हैं। ठीक है, फिर संन्यासी बन जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ के जो आसपास के भील जो होते हैं इनको आध्यात्मिक शिक्षा देना स्टार्ट कर देते हैं। तो इनकी वजह से ही इनके विचारों से प्रभावित होकर जो है वो भील जो है वो जागृत होते हैं। ये बताते हैं भीलों को सोचने के लिए मजबूर करते हैं कि देखिए, जिन शासक के अंडर में आप लोग काम कर रहे हो और जिस भूमि के स्वामी वो बने बैठे हैं जिस पर आप काम कर रहे हो वो भूमि तुम्हारी है, इस पर शासन करने का अधिकार तुम्हारा है। तो जो इनका धर्म सुधार आंदोलन था वो धीरे-धीरे आर्थिक और राजनीतिक आंदोलन में बदला। यहाँ पर इन्होंने प्रेरणा जो है वह दयानंद सरस्वती की जो शिक्षाएँ थी उनसे ली थी, इनसे ये बहुत प्रभावित हुए थे। भगत और संप आंदोलन में ही देखिए सुरजी भगत का नाम आता है कि गोविंद गिरी के साथ में कौन थे। सुरजी भगत थे जो कि इनके साथ में रहे थे। सबसे पहले इन्होंने क्या किया था कि यहाँ पर जो भील लोग परेशान थे उनकी समस्या से निजात पाने के लिए कार्य करना शुरू किया। सबसे पहले इन्होंने अठारह सौ तिरासी में संप सभा की स्थापना की। तो यहाँ पर इन नियमों के अंतर्गत उद्देश्य केवल यही रखा गया कि भीलों में जो व्याप्त सामाजिक कुरीतियां हैं उनको दूर किया जाए और उन्हें जो चीजें नहीं पता है, जिनके लिए उन्हें नॉलेज होनी चाहिए, वो चीजें इन्होंने इन्हें बताई। यहाँ संप का अर्थ ही है आपसी भाईचारा। तो जो भील होते हैं इनसे बहुत अधिक प्रभावित होते हैं और गोविंद गुरु के जो बढ़ते हुए प्रभाव होते हैं इनसे क्या होता है कि वहाँ के जो अधिकारी होते हैं, जागीरदार होते हैं, वो ये देखकर चिंतित होने लगते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि इनका प्रभाव इतना अधिक हो जाए कि हमारी सत्ता ही पलट जाए और ये लोग हमें ही यहाँ से बाहर निकाल दें। और इसी वजह से गोविंद गिरी को यहाँ से वह हटाना चाहते थे। प्रथम अधिवेशन इनका होता है 1903 ईस्वी में मानगढ़ की पहाड़ी पर। उस दिन था आश्विन पूर्णिमा। तो देखिए क्या होता है कि ये सभी लोग जो है इकट्ठा हो जाते हैं भील मानगढ़ पहाड़ी पर जाकर अपना राशन पानी लेकर, हथियार लेकर कि कहीं अगर कोई विपत्ति आती है तो उसका सामना भी कर सके तो और अपनी सारी समस्याओं को सुलझाने के लिए वो वहाँ जाते हैं। तो एक मीटिंग होती है 17 नवंबर 1913 को मानगढ़ की पहाड़ी पर शांत सभा हो रही थी, लेकिन क्या होता है, मेजर बैरी के आदेश पर मेवाड़ भील कोर द्वारा, मेजर बैरी के आदेश पर मेवाड़ भील कोर द्वारा गोलीबारी की जाती है। तो इसके जवाब में भील भी यहाँ पर जो है वह हथियार लेकर आए थे, सामना करते हैं, लेकिन इनकी गोलीबारी के सामने ये लोग नहीं टिक पाते हैं और धीरे-धीरे क्या करते हैं, आत्मसमर्पण कर देते हैं। तो लगभग 1500 से ज्यादा भील मारे भी जाते हैं और बहुत सारे घायल हो जाते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है कि मेवाड़ भील कोर की स्थापना कब हुई थी, 1841 में हुई थी। मुख्यालय इसका खेरवाड़ा है। कई बार एग्जामिनर का मन करता है तो पूछ सकता है कि मेवाड़ भील कोर की स्थापना कब हुई थी, तो 1841 में हुई थी और इसका मुख्यालय खेरवाड़ा है। तो देखिए 1500 से ज्यादा भील जो है वह मारे जाते हैं और साथ में गोविंद गिरी जो है इनको पकड़ लिया जाता है और इनको बंदी बना लिया जाता है। इनके साथ साथ कई भील जो है उनको भी बंदी बनाया जाता है। तो गोविंद गिरी को यहाँ 10 साल की कैद हो जाती है, ठीक है। और शेष जीवन कंबोई गाँव में बिताते हैं। क्यों बिताते हैं? क्योंकि जब 10 साल की इनको सजा हो जाती है और कुछ शर्तों पर इनको रिहा कर दिया जाता है 7 साल बाद, और ये भी कहा जाता है कि ये जो है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कुशलगढ़ इस एरिया में बिल्कुल प्रवेश नहीं करेंगे, बाहर चले जाएँ। इस वजह से ये अपना शेष जीवन जो है कंबोई गाँव में बिताते हैं। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जब गोविंद गिरी को 10 साल की सजा हुई थी और उसके बाद उन्हें 7 वर्ष के बाद उन्हें जिस शर्त पर रिहा किया गया था, उसके बाद ये किस गाँव में जाकर रहते हैं, तो यह कंबोई गाँव में जाकर रहते हैं। और साथ में ये भी याद रखना है कि जब गोविंद गिरी को बंदी बनाया गया था, उन्हें कारावास में डाला गया था, तो इनके प्रिय शिष्य पुंजिया जो थे वो भी इनके साथ थे। पुंजिया ने गोलीबारी के बीच में खुद आत्मसमर्पण किया था, ठीक है। तो ये था आपका संप आंदोलन या भगत आंदोलन। नेक्स्ट देखिए एक ही आंदोलन या जिसे हम भोमट भील आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर इसका नाम एक ही आंदोलन क्यों पड़ा?
तो देखिए क्या है कि जो भील और गरासिया जनजाति जो थी, इनमें एकता स्थापित करने का प्रयास किया गया था इस आंदोलन में, इसीलिए इसे एक ही आंदोलन कहा गया। और वहीं इसे भोमट भील आंदोलन क्यों कहा गया? क्योंकि भोमट क्षेत्र के भीलों द्वारा ये आंदोलन चलाया गया था। ठीक है, तो ये नाम जो है वो याद रखिएगा, एक ही आंदोलन का ही दूसरा नाम है भोमट भील आंदोलन, क्योंकि यह भोमट क्षेत्र के भीलों द्वारा चलाया गया था। इसके प्रणेता हैं मोतीलाल तेजावत। मोतीलाल तेजावत का जन्म जो है वह कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म कोल्यारी गांव उदयपुर में हुआ था अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में। ठीक है, ओसवाल परिवार में इनका जन्म जो है वह होता है और ये मेवाड़ रियासत झाडोल ठिकाने के क्या थे? कामदार थे। ठीक है, ठिकाने में क्या थे? ये कामदार थे। इन्होंने भीलों को संगठित करने के लिए एक ही आंदोलन किया था और मुख्यतः भोमट क्षेत्र में ये चला था, जो कि मैंने आपको अभी बताया था। अब क्या होता है, 1921 ईस्वी में चित्तौड़ के रासमी तहसील के मार्तकुंडिया नामक स्थान पर जो है यह आंदोलन होता है। 21 सूत्री मांग पत्र तैयार किया जाता है, जिसे मेवाड़ पुकार कहा जाता है। तो बिजोलिया किसान आंदोलन से ये लोग प्रभावित होते हैं, यहाँ ये भी डिमांड करते हैं जिसमें 21 सूत्री पत्र जो है वह तैयार किया जाता है, जिसे क्या कहा जाता है कि मेवाड़ के महाराणा जो हैं वह हमारी पुकार को सुने, हमारी जो जरूरतें हैं उन्हें पूरा करें। इस वजह से ये अपनी डिमांड करते हैं और यहाँ पर आंदोलन का नेतृत्व करते हैं मोतीलाल तेजावत। ठीक है, और याद रखिएगा कि ये जो मार्तकुंडिया है, हमने पहले भी पढ़ा था कि मार्तकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार कहा जाता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस आंदोलन में तुलसी भील की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। 24 घंटे में 70 मील पैदल यात्रा की जाती है। विजयनगर रियासत के नीमड़ा गांव में 7 अप्रैल 1922 को सम्मेलन बुलाया गया। मेजर सैटन के आदेश पर गोलीबारी होती है और 1200 से ज्यादा भील यहाँ शहीद होते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस आंदोलन में मोतीलाल तेजावत नेतृत्व करता है, तुलसी भील जो हैं यहाँ मुख्य भूमिका निभाते हैं। 24 घंटे में 70 मील पैदल यात्रा की जाती है। ठीक है, और नीमड़ा गांव में सम्मेलन जो है वो बुलाया जाता है, जहां पर मेजर सैटन जो है वह गोलीबारी करते हैं और 1200 से ज्यादा भील यहाँ पर भी मारे जाते हैं। तो जो फैक्ट है इनको आपको याद रखना है। मोतीलाल तेजावत जो है उनके पैर में गोली लग जाती है इसी बीच, और उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी की सलाह पर ईडर में ये आत्मसमर्पण कर देते हैं। किसकी सलाह पर करते हैं? गांधी जी की सलाह पर तेजावत जी जो हैं वह आत्मसमर्पण कर देते हैं और ये बापजी के नाम से लोकप्रिय हो जाते हैं। ठीक है, पूछा जा सकता है बापजी के नाम से कौन लोकप्रिय हो गया? तेजावत जी। इसे दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा। तो आपको याद आया होगा कि जो यहाँ का जलियांवाला बाग हत्याकांड की संज्ञा जो है वह किस आंदोलन को दी गई थी?
तो याद करिए, और लेकिन एक ही आंदोलन को दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड कहते हैं और इन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाता है और 1936 में तेजाजी जो है वह रिहा हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए है मीणा आंदोलन। तो मीणाओं ने भी आंदोलन किया था और इनके आंदोलन करने का क्या कारण था, ये लोग क्यों असंतुष्ट थे? क्योंकि राज्य में इनके क्या हो रहा था, बहुत चोरी हो रही थी, डकैती हो रही थी, इस वजह से जिम्मेदार जो है इन्हीं मीणाओं को ठहराया जा रहा था, ठीक है, इस वजह से ये आंदोलन करते हैं। तो जयपुर रियासत में दो प्रकार के मीणा थे, एक जमींदार मीणा थे, एक चौकीदार मीणा थे। 1924 में ब्रिटिश सरकार ने क्रिमिनल ट्राइब एक्ट पारित किया गया। जयपुर राज्य ने जरायम पेशा कानून 1930 में इन्हें जरायम पेशा मानकर सभी स्त्री पुरुष को रोजाना थाने पर आने के लिए पाबंद किया गया। तो इसी वजह से मीणाओं द्वारा विरोध किया गया। तो क्या होता है कि देखिए, तो यहाँ के जो राज्य हैं वो क्या सोचता था कि ये जो मीणा जाति है ये जरायम पेशा जाति है, यानी आपराधिक आजीविका वाली जाति है, अपराध करती है और फिर ये कमाती है, चोरी डकैती करती है। तो क्या किया यहाँ की सरकार ने, इन्होंने कहा कि हर स्त्री और पुरुष, यहाँ तक कि 12 वर्ष से बड़े बच्चे जो होंगे वो भी पुलिस थाने में आएँगे और अपना नाम जो है वो दर्ज करवाएँगे, यानी डेली उन्हें यहाँ पर हाजिरी देना जरूरी है। तो इस वजह से जो मीणा थे वो परेशान थे, क्योंकि उन्हें रोज वहाँ आना पड़ता था अपने सारे कार्यों को छोड़कर। इस वजह से मीणा जो है वो विरोध करते हैं। तो विरोध करने के बाद ये क्या करेंगे, 1933 में मीणा क्षेत्रीय महासभा की इन्होंने स्थापना की, जहाँ पर जैन संत मगन सागर की अध्यक्षता में अप्रैल 1944 को मीणाओं का एक वृहद अधिवेशन नीम का थाना में हुआ। तो यहाँ मीणा क्षत्रिय महासभा जो है की जाती है और इस सभा ने जयपुर सरकार से जो जरायम पेशा कानून है उसको समाप्त करने की मांग रखी, लेकिन जो राज्य था उसने इसके विपरीत जो है कठोरता से मीणाओं को दबाना जो है वो स्टार्ट कर दिया और उसने सारे साम दाम दंड भेद ये सारी नीति जो है वह अपनानी शुरू कर दी। पंडित वंशीधर की अध्यक्षता में राज्य मीणा सुधार समिति जो है वह बनाई गई। पिछड़ों के मसीहा ठक्कर बप्पा इस आंदोलन से जुड़ते हैं। तो बाद में जो ठक्कर बप्पा हैं वो भी इस आंदोलन से जुड़ते हैं। 28 अक्टूबर 1946 में चौकीदार मीणाओं ने स्वेच्छा से चौकीदार पद से इस्तीफा दे दिया। तो इन्होंने क्या किया कि खुद ही इस्तीफा दे दिया ताकि चौकीदारी प्रथा जो है वह समाप्त हो जाए और जरायम पेशा जो है वह भी समाप्त हो जाए। तो उसके बाद 28 अक्टूबर 1946 को जो चौकीदार मीणा थे उन्होंने क्या किया, खुद ही चौकीदारी जो पद था उससे इस्तीफा दे दिया और उन्नीस में जो ये कानून बनाया गया था उसे रद्द कर दिया गया, ठीक है, और इस वजह से ये आंदोलन जो है वो समाप्त हो जाता है। तो यहाँ पर जितने भी आंदोलन थे, किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, वो सभी कंप्लीट होते हैं। आप लोगों का काम है इनको बार-बार दोहरान करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Thank you.